आपको कॉंग्रेस की एक्स-ray machine के सावदान रहना है, कॉंग्रेस के नेता, कॉंग्रेस के साज़दे, गली-गली में गुम करके कह रहे हैं, जो उनको मोका मिलेगा, तो वो आपका एक्स-ray निकालेंगे, फिर कहते हैं हूँ हम बाण्ट देंगे, जादा जो हैं ले ले करके बाड़ देंगे अब ये कहते हैं जो बचत करते हैं आप उस पर सिरफ आपके संतानों का हक नहीं होगा उस पर सरकार का भी हक होगा आपको ऐसी सरकार चाहिए क्या भाई और भेनों बाज़ पाके इन पैस हो के बीश आपको कॉंग्रेस की एक्सरे मशीन के सावदान रहना है कॉंग्रेस के नेता कॉंग्रेस के साज़ादे गली गली में गुम करके कह रहे हैं जो उनको मोका मिलेगा तो वो आपका एक्सरे निकालेंगे आपके लोकर में क्या पड़ा है आपके बैंक में क्या खाते में पड़ा है आपके घर में कितना सोना पड़ा है कितने पैसे पड़े हैं यह सारा उसका हिसाब कताब लगाएंगे और फिर कहते हैं वह हम बांट देंगे ज्यादा जो हैं ले लेकर के बांट देंगे इतना ही नहीं है, वो एक ऐसे टेक्स की बात कर रहे हैं, आज आप हर माबाप मेहनत करके कुछ लुग बचत करता है, अपनी जरुवत को कम करके बचत करता है, क्योंकि उसके मन में रहता है, कि मरने के बाद बच्चों को कुछ दे करके जाऊं अपने संतानों को कुछ दे करके जाऊं और इसलिए वो कुछ दो कुछ बचत करता है अब ये कहते हैं जो बचत करते हैं आप उस पर सिरफ आपके संतानों का हक नहीं होगा उस पर सरकार का भी हक होगा और जो भी आपने बचाया है बच्चों के लिए वो बच्चों को जाने से पहले आजा से जाजा सरकार ले लेगी अगर आपके पाद दस एकड़ की जमीन है अब आपको दस एकड़ की जमीन बच्चों को नहीं दे पाएंगे पांच एकर सरकार ले लेगी आपने गाउं में गर है शहर में गर बनाया है तो गर गया समझ लीजिए अब मुझे पताइए आपको ऐसी सरकार चाहिए क्या जो आपकी महनत का पैसा लूट ले ऐसी सरकार चाहिए क्या आपकी संपति छीन के कहा उनका इरादा ये खतरना की रादा है ये इन माक्षवादियों का विचार है इन नक्षलवादियों का विचार है और इसलिए ऐसे लोगों से एक भी आदमी जित करके दिल्ली नहीं जाना चाहिए इन सबसे आपको कॉंग्रेस से सतक रहने की झाल भे